अफ़िस को है हेलो फ्रेंड्स वागत आपका मेरी यूट्यूब चैनल में आज मैं आपके लिए ये स्वेटर कर डिजाइन दीजाइन को आप идет की लेडी स्वेटर ज Primary two फ्रेंट्स इसамен बदिजाइन अहमारा राइट साइट है इस तरह से दिखेगा कि अन्या में इन जुचे के येथ चाहिए ये राइट साइट से ये उन राउंग साइट में दिखेगा है इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें eight के multiple में फंदे चाहिए होंगे और प्लस one करेंगे और दो फंदे हम एक्स्टर रखेंगे चलिए friends अब डिजाइन को बनाना सीखते हैं देखिए friends मैंने सलाई में फंदे डालके रखें ये मेरी round वाली needle है यह भी 10 नंबर किया है और इसमें मेरे 27 फंदे डाले हैं 25 फंदे मेरे डिजाइन किया है और 2 फंदे मैंने एक्स्रा रखे हैं हमारा डिजाइन राइट साइट से स्टार्ट होगा फ्रेंड्स फर्स्ट रूप ध्यान से देखने आपने और वीडियो को पूरा देखने हैं पहला फंदा स्लिप कर लेंगे धागा आगे तीन फंदे उल्टे बनाएंगे एक दो तीन धागा पीछे तीन फंदे सीधे एक दो तीन धागा आगे दो फंदे उल्टे देखे फ्रेंड्स यही आथ फंदे अब हमारे आगे रिपीट ओनगी तीन उल्टे और तीन सीधे छे और दो उल्टे आठ अब देखे दागा आगे रहेगा आगे रिपीट होगा डिजाइन तीन फंदे उल्टे एक, दो, तीन धागा पीछे, तीन फंदे सीधे एक, दो, तीन धागा आगे दो फंदे उल्टे एक, दो अब रिपीट पैटन, तीन फंदे उल्टे एक, दो, तीन धागा पीछे, तीन फंदे सीधे एक, दो, तीन धागा आगे दो फंदे उल्टे एक, दो और एक और फंदम, उल्टा बनाएंगे, यह हमारा, जो एक्स्ट्रा फंदा प्लस किया है हमने, वो वाला फंदा है, और धागा पीछे करेंगे, लास्ट वाला फंदा सीधा, क्योंकि यह हमारी राइट साइड है, देखे फ्रेंड्स, अम आगी हूं, सेकिंड रो में, रॉंग साइड, पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, अब यहां पे हमने, सारे फंदे उल्टे बनाने हैं, सारे फंदे उल्टे बना लेंगे, रॉंग साइड की रो हमारी हर बारी इसी तरह से बनेगी, लास्ट वाल फंदा भी हम उल्टा बनाएंगे, क्योंकि यह हमारी रॉंग साइड है, अब मैं आगे हूं, राइट साइड, थर्ड रो, देखे फ्रेंड, पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, यहां पे हमारे तीन फंदे उल्टे बनेते, धागा आगे लेके आएंगे, अब दो ही फंदे हमारे उल्टे बनेंगे, एक, दो, धागा पीछे करेंगे, यह जो एक उल्टा फंदा है, यह सीधा फंदा है, इन दोरों में आगे की तरफ से सलाइड डालेंगे, आगे की तरफ सलाय डालेंगे और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे अब यहां पे हमारा एक फंदा कम हो गया है तो हमने क्या गना धागा गुमाना है जाली डालनी है और ये बीच वाला फंदा सीधा बनाएंगे जो तीन फंदे सीधे हैं उसमें से हमने एक फंदा सीधा बना लिया और जाली डालेंगे फंदा बढ़ गया हमारा तो एक फंदा दो फंदे हम स्लिप करेंगे यह जो दो फंदे हमने उल्टे बनाये थे उसमें से एक फंदा हम इस सीधे फंदे के साथ बुनेंगे और एक बना लेंगे यहाँ पर आब हमारा कोई भी फणदा घटा या बढ़ा नी अब दागा आगे लेके आएंगे तीन फणदे उल्टे एक दो तीन तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद दागा पीछे करेंगे और एक फंदा ये उल्टा है हमारा और एक सीधा है दोनों में आगे की तरफ से सलाई डालेंगे और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे धागा गुमाएंगे जाली डालेंगे एक फंदा सीधा धागा गुमाएंगे दो फंदा को स्लिप्ट करेंगे और वापस सलाय में लेंगे और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे धागा आगे तीन फंदे उल्टे एक, दो, तीन धागा पीछे, आगे की तरब से दो फंदों में सलाय डालेंगे और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे धागा गुमाएंगे एक फंदा सीधा धागा गुमाएंगे दो फंदों को स्लिप करेंगे वापस से लाए मिलेंगे और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे धागा आगे दो फंदें उल्टे धागा पीछे लास्ट वाला फंदा सीधा रॉंग साइड की रो हमारी सेकंड रो की तरह ही बनेगी मैं आपको कंप्लीट करके दिखाऊंगे देखे फ्रेंड्स मैंने रॉंग साइड की रो कंप्लीट कर लिए मैं राइट साइड फिफ्ट रो में आगी हूँ यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजेगा यह जो उल्टे फंदे हमारे वो घटते जाएंगे और सीधे फंदे यहाँ पर जाली से बढ़ते जाएंगे यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह उल्टे फंदे हमारे घटते जाएंगे पहला फंदा स्लिप करेंगे धागा आगी लिख्याएंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे यहाँ पहले तीन थे फिर दो उल्टे बनाया हमने अब हमारा एक ही फंदा उल्टा बन रहा है धागा पीछे करेंगे आगी की तरफ से इन दो फंदों में सलाई डालेंगे और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे जाली डालेंगे तीन फंदे सीधे एक दो तीन जाली डालेंगे दो फंदों को स्लिप करेंगे एक उल्टा रेक सीधा पापस लाए में लेंगे सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे धागा आगे अब हमारा यहाँ पे एकी फंदा उल्टा बनेगा धागा पीछे पहले हमारे यहाँ पे पांस थे फिर तीन फिर अब हमारा एकी फंदा उल्टा बचा हुआ है आगी की तरफ से इन दो फंदों में सलाई डालेंगे और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे जाली डालेंगे तीन फंदे सीधे एक दो तीन जाली डालेंगे दो फंदों को सलिप करेंगे वापस सलाई में लेंगे और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे धागा आगे एक फंदा उल्टा, धागा पीछे दो फंदों में आगे की तरफ सलाई डालेंगे और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे, जाले डालेंगे तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, जाले डालेंगे दो फंदों को स्लिप करेंगे, वापस लाई में लेंगे और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे, धागा आगे एक फंदा उल्टा, धागा पीछे लास्ट वाला फंदा सीधा, रॉंग साइट की रो हमारी सेकिंड रो की तरह बनेगी, सारे फंदे हम उल्टे बुनेंगे, फ्रेंट्स मैं आपको ये कंप्रीट करके दिखाती हूँ, देखे फ्रेंट्स मैंने रॉंग साइट की रो कंप्रीट कर लिए, मैं राइट साइट सेवंद रो में आ गई अब देखे फ्रेंट्स सेवंद रो में हमने क्या करना है, ये पहला फंद तो हम स्लिप कर लेंगे, अब यहां पर हमारा एक फंद सीधा था, उसे हम उल्टा था, उसे सीधा बनाना है, और नेक्स्ट वाले फंदे को भी हमने सीधा बनाना है, ये जो हमारा चेन वाला फंदे उल्टे एक दो तीन चार और पांच पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे गरेंगे एक फंदा सीधा जो हमारा ये चेन वाला हैसे हम सीधा बना लेंगे देखे फ्रेंड्स यही 8 फंदे आगे रिपीट होंगे दो सीधे, पांच उल्टे और एक सीधा यह हमारे टोटल आठ फंदे हो गए यही रिपीट होंगे दो फंदे सीधे धागा आगे पांच फंदे उल्टे एक, दो, तीन, चार, पांच अब धागा पीछे अगर मैं आपको मल्टिपल के हिसाब से ना बताते हुए सीधे अपनी आसान सी लेंग्वेज में बताओ तो तीन फंदे हमारे यहाँ पे सीधे बनेंगे जो एक उल्टा बचावा उसे भी हम सीधा ही बनाएंगे यह देखे तीन फंदे, सीधे एक, दो और तीन फंदे सीधे होगे अब हमारे अब धागा आगे लेके आओगे तो पांच फंदे उल्टे बन रहे हैं एक, दो, तीन, चार, पांच यह जो हमारे उल्टे फंदे बन रहे होगे हमारे जाली से बने वे फंदे धागा पीछे करेंगे लास्ट में भी हमारे दो फंदे सीधे बनेंगे एक यह और एक यह उल्टा वाला फंदा इसे भी हम सीधा बनाएंगे अब धागा पीछे ही रहेगा लास्ट वाला फंदा सीधा बना लेंगे देखे फ्रेंट्स मैंने आपको जो यहां पर बताया था वो पूरी रो में अमारे यही रिपीट उरत दो फंदे सीधे पांच उल्टे फिर तीन तीन सीधे पांच उल्टे स्टार्टिंग में दो दो फंदे सीधे रहेंगे और बीच बीच में हमारे तीन फंदे सीधे रहेंगे और पांच उल्टे रॉंग साइड की रो मैं आपको कंप्लेट करके दिखाऊंगे सारे फंदे हमने उल्टे बनाने हैं देखिए फ्रेंड्स मैंने रॉंग साइड की एट रों कम्प्लेट कर लिया है मैं राइट साइड नाइन त्रों में आजी हूँ पहला फंदा स्लिप कर लेंगे अब एक फंदा सीधा बनाएंगे जाली डालेंगे अब यहां से उल्टे फंदे यहां पे हमारे नीचे उल्टे फंदे गट रहे तो यहां पे भी हमने इनको गटाना है दो फंदो को स्लिप कर लेंगे वापस से लाएं में लेंगे और सीधा बनेंगे एक बना लेंगे अब धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे, आगे की तरफ से दो फंदों में सलाई डालेंगे, और सीधा बुनते एक बना लेंगे, जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाली डालेंगे, दो फंदों को सलिप करेंगे, वापस सलाई मिलेंगे, और सीधा बुनेंगे, एक बना लेंगे, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे, आगे की तरफ से दो फंदों में सलाई डालेंगे, और सीधा बुनेंगे, एक बना लेंगे, जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, जो तीन फंदों में से बीच का एक फंदा है, इस पर ही हम जाली डालेंगे, इन दोनों फंदों पर जाली डालेंगे, दो फंदों को स्लिप करेंगे, वापस लाए मिलेंगे, और सीधा बुनेंगे, एक बना लेंगे, धागा आगे, तीन फंदें उल्टें, एक, दो, तीन, धागा पीछे करेंगे, अब एक सीधा फंदार, एक उल्टा फंदा आगे की तरफ से इन दोनों फंदों में सलाए डाल और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे अब चाली डालेंगे एक फंदा सीधा और लास्ट वाला फंदा भी हम सीधा बना लेंगे रॉंग साइट की रो हमारे सारे फंदे उल्टे बनेंगे मैं आपको कम्प्रीट करके दिखाऊंगी देखिए फ्रेंड्स मैंने रॉंग साइ 11 तो में आ गई हूँ पहला फंदा इसलिप कर लेंगे अब हमारे दो फंदे सीधे बनेंगे पहले एक बनाया था अब ये जाली वाला भी हमारा सीधा बनेंगा एक दो अब जाली डालेंगे दो फंदों को स्लिप करेंगे वापस लाय में लेंगे और सीधा बनेंगे एक बना लेंगे अब धागा आगे यहाँ पे हमारा एक ही फंदा उल्टा बनेगा धागा पीछे आगे की तरफ से दोनों फंद में सलाई डालेंगे और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे जाली डालेंगे तीन फंदे सीधे एक, दो, तीन जाली डालेंगे दो फंदों को स्लिप कर लेंगे सीधा बुनेंगे और एक बना लेंगे धागा आगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे आगे की तरफ से इन दो फंदों में सलाई डालेंगे और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे जाली डालेंगे तीन फंदे सीधे एक, दो, तीन जाली डालेंगे दो फंदों को स्लिप करेंगे वापस लाई मिलेंगे और सीधा बुनेंगे एक बना लेंगे धागा आगे एक फंदा उल्टा दागा पीछे, आगे की तरफ से इन दो फंद में सलाई डालेंगे, और सीधा बुनेंगे, एक बना लेंगे, अब जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, और लास्ट वाला भियम, सीधा बना लेंगे, रॉंग साइट, 12 रो, पहला फंदा स्लिप किया, और सारे फंदे हम यहाँ पर उल्टे बनाएंगे, यह जाली वाला फंदा हमारी यह भी उल्टा बनेगा, प्रॉंग साइट से जितनी भी रो बनी है हमारी वह इसी तरह से बननी है, यह जाली वाला फंदा ही से उल्टा बनाना है, इसी तरह से हमने यह रो, कम्प्लेट करनी है, उल्टे फंदे बनाते बहें, देखे फ्रेंड्स, बार अरो हमारी कम्प्लेट हो गया है, यही बारा सलाईयां हमारी आगे रिपीट उत्त रहेंगी, अब हमारा डिजाइन फर्स्ट रो से स्टार्ट होगा, यहाँ पे तीन फंदे हमारे उल्टे बनेंगे, तीन सीदे, फिर दो उल्टे, फिर तीन उल्टे, फिर तीन सीदे, इसी तरह से हमारा पैटन आगे continue होते रहेगा, फ्रेंट जब हमारी यह बारा सलाईयां बार बार रिपीट होंगी, तो हमारा पैटन इस तरह से बन के आएगा, फ्रेंट वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सस्क्राइब करिए, थैंक्यू फ्रेंट मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए बाब बाई,